बहुत सारे छातरों के मन में ये डाउट्स रहते हैं कि पोस्ट टेमेटिक एसकोलर्शिप के लिए अपलाई तो कर दिये और जो रिसीविंग मुझे पराप्त हुआ जो मिला उस रिसीविंग को कॉलेज में जमा करना परेगा अगर जमा नहीं करेंगे तो मुझे रूपिया नहीं मिलेगा ऐसा भी बात होगा तो इस वीडियो के अंदर हम आपको ये डाउट्स क्लियर करने वाले हैं कि आपको कॉलेज में जाका रिसीविंग जमा करना या फिर नहीं करना है तो चलिए आज कुस वीडियो को सुरु करते हैं पोस्टमेटिक एसकोलर्शिप के लिए आपने तो ओने अपलाए कर दिया तो अगर आप रिसीविंग वहाँ पर जमा नहीं करेंगे तो आपके जो कॉलेज हैं उसमें वेरिफिकेशन कैसे होगा जो भी नोडल ओफिसर होते हैं कॉलेज के जो भी कम्पूटर ओपरेटर होते हैं उनके दोरा वेरिफिकेशन किया अगर आप रिसीविंग जमा नहीं करते हैं तो भी आपका वर्यूफाइअ क्रते लेकिन आपको मेडिफिकेशन लिहां करना की परेगा तो आपको लिए बेतर होगा कि जल्क जल्द आपका verify होगा उहां से और verify होने को बाद आपका होगा प्पाहँ से payment आएगा तो मैं आपको यह भी बता दू कि जब дело प्रीशिविंग जमा करेंगे तो इसके साथ और आपको क्या जरूड़ी टेकमेंस जमा करने यसे कि मैं आपको यहां से बता दू कि जब आप online apply कर रहे थे तो apply करने में आपको क्या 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 लगते हैं मैं आपको यह से बता दू जाती आए अब 80 है उसके बाद एक हो गया bonafide certificate फिर उसका मार्क सिट हो गया इसके अलावा अन एक दो all documents लगते हैं तो जो भी आपको online apply करते समया documents लगे थे और एक आपका receiving हो गया जो यह scholarship apply के थे उस सभी documents को एक साथ आप pin up किजिए और pin up करने के बाद जाकर college में submit किजिए यह जमा किजिए तो आपका होंसे verification में किसी प्रकार के भी दिक्कत नहीं होगा आपका जल्द से जल verification होगा और आपका payment आने के समावना बहुत ही जल्द उससे हो जागी वीडियो पसंद आये होगी तो like के जिएका share के जिएका और आपके मन में किसी प्रकार के कोई confusion है तो आप हमें नीचे comment के जिएका वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर से मिलते हैं किसी और दिन किसी और पढ़िया वीडियो के साथ